हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके चैनल Shrishti kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे sakpehta. उसके लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट चाहिए, इससे पहले आप मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और जिन फ्रेंड्स ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। तो फ्रेंड्स, यहाँ मैं तीन लोगों के लिए sakpehta बना रही हूँ। उड़द की दाल है फ्रेंड्स, और पालक को मैंने धुल के बारीक काट लिया है। तो अब चल रहे हैं बनाने। सबसे पहले हम उड़द की दाल को अच्छे से धुल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दाल धुल ली। तो फ्रेंड्स, इसी कटोरी से हम पानी भी लेंगे। तो एक कटोरी उड़द की दाल में हम पाँच कटोरी पानी डालेंगे। तो दूसरी कटोरी इसमें पानी मैंने डाल दिया है, तीन। तो ये चौथी कटोरी है। अभी एक इसमें एक कटोरी पानी और डालेंगे। तो पांच कटोरी फ्रेंड्स हो चुकी है। अगर आप इतना डाल देते हैं तो आपका sakpehta परफेक्ट बनेगा। अब इसमें हम पालक डाल देते हैं। इसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे। नमक फ्रेंड्स आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, काफ़ी लोग सकपेहते में हल्दी नहीं डालते हैं। अगर आप डालना चाहते हैं तो हल्दी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे स्किप कर दिया है, हल्दी नहीं डाला है। इसके बाद हम इसमें गीली वाली हींग डालेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स इसी पॉइंट पे अगर हम हींग डाल देते हैं तो हींग अच्छे से मेल्ट हो जाएगा और अच्छे से मिक्स भी हो जाएगा। अब हम कुकर को बंद करके गैस पे रख देंगे। तो गैस को हम ऑन करेंगे। तीन से चार सीटी में sakpehta बहुत अच्छे से पक जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे तीन सीटी आ चुकी है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। दिखा देते हैं, बहुत परफेक्ट हमारा sakpehta बना हुआ है। आप देख सकते हैं, न पतला है और न ज़्यादा गाढ़ा ही है। तो फ्रेंड्स, अब हम दाल फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स लहसुन की क्वांटिटी थोड़ा हम बढ़ा के डाल रहे हैं, क्योंकि सकपेहते में लहसुन बहुत अच्छा लगता है। और इसको हम गोल्डन ब्राउन तक फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे बहुत अच्छे से हमारा तड़का फ्राई हो चुका है। अब इसमें हरी धनिया जो बारीक काट लिया था, इसको भी थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे। इसके बाद इसमें हम दाल मिक्स कर देंगे।
तो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा sakpehta बन के रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स आप बनाइए, अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके बताएं आपको कैसा लगा।